Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली besan ka halwa. तो आप देख सकते हो कितना अच्छा उसका कलर आया है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो सबसे पहले मैं पानी गरम कर लिया है मैंने। उसके बाद मैं उसमें चीनी डालने वाली हूँ। शक्कर को अपने को इसमें से पिघलाना है, कैरेमलाइज नहीं करना है। ओके गाइस, शक्कर जैसे ही पिघल जाएगी पानी में, फिर गैस बंद करके ये शक्कर का पानी साइड में रखना है, क्योंकि इसका यूज़ हम लोग बाद में करने वाले हैं। मैंने शक्कर डाल दी है, मिक्स कर देती हूँ। और ये देखो शक्कर हमारी पिघल गई है पूरी। अभी मैंने एक पैन में घी गरम कर लिया है। इसके बाद मैं इसमें चार चम्मच besan डाल रही हूँ। सिर्फ चार चम्मच से ही आप है ना बहुत सारा halwa बना सकते हो। चार चम्मच हो गया मेरा डाल के। अभी मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ। besan को अपने को एकदम अच्छे से भून लेना है ताकि उसका कच्चापन हलवे में नहीं रह जाएगा। इसी तरह अपने को अच्छे से भून लेना है और थोड़ी देर बाद आप कंटिन्यूस भून लोगे ना, उसके बाद ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। देख सकते हो इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। अभी ये स्टेप पे अपने को एक चम्मच उसमें घी डालना है। घी डाल के अपने को उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी भी अपने को कंटिन्यूस चलाना है थोड़ी देर तक, और ये थोड़ी देर में कुछ ऐसा हो जाएगा। देख सकते हो गाइस, ये दानेदार हो गया गाइस। अभी ये स्टेप पे अपने को इसमें पानी डालना है, वो भी शक्कर वाला पानी अपन ने बना के रखा था ना, वो थोड़ा सा पानी डाल देंगे। उसके बाद इसको कंटिन्यूस चलाना है ताकि इसमें कोई लम्स नहीं रह जाए। थोड़ा पहले स्टार्टिंग में थोड़ा पानी डालना है, फिर लगे फिर वापस पानी डाल देना है। मिक्स कर लेना है, मिक्स कर लेना है अच्छे से। अभी मैं इसमें थोड़ा और पानी डाल देती हूँ क्योंकि उसमें पानी की ज़रूरत है। फिर अच्छे से मिक्स कर लेना है।
इसी तरह अपने को हिलाते जाना है कंटिन्यूस, और लम्स नहीं रहने चाहिए गाइस। इसी तरह आप हिला के जाओगे ना तो जो भी लम्स रहेंगे ना आपके वो अपना आप निकल जाएंगे। देख सकते हो गाइस, अभी इसका कलर देख सकते हो कैसा दिख रहा है, और लम्स भी हमारे बिल्कुल टूट गए हैं। और ये हलवा कैसा मस्त दिख रहा है और उसकी खुशबू भी आने स्टार्ट हो गई है अभी तो। बस थोड़ी देर में कुछ ही ऐसा हो जाएगा। कंटिन्यूस चलाएंगे ना हलवा किनारे छोड़ देता है धीरे धीरे। अब ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। इसके बाद मैं इसमें kaju और badam का पाउडर डाल रही हूँ, फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देख सकते गाइस, हलवा हमारा पैन में ज़रा भी नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब वो बिल्कुल रेडी हो गया है, अच्छे से पक भी गया है। और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करके सर्व कर देंगे। गरम गरम सर्व करना तो इसका टेस्ट खाने में कुछ और मज़ा आ जाएगा। हमारा हो गया रेडी। चलो अभी मैंने सर्व कर लेती हूँ। अभी मैं इसको इसके ऊपर kaju badam डाल रही हूँ। मैंने kaju badam को कट कर लिया था, उसके बाद मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ ताकि इसका टेस्ट और उसका लुक कुछ और ही आए। गार्निशिंग के लिए डाला है मैंने। देख सकते हो गाइस, अभी मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ कितना अच्छा कलर आया है इसका, देखो। और मैं अभी आपको दिखाती हूँ। देख सकते हो गाइस, बन गया है रेडी हमारा। Thank you.